साथियों नमस्कार SM News देखने वाले सभी साथियों का नमस्कार साथियों को जय भीम नमो बुद्धाय नमस्कार साथियों हम जब भी चुना होता है तो बहुजन समाज पार्टी के संदर्म में एक शब्द बहुत प्रचलित है सोशल इंजिनरिंग बहुजन समाज पार्टी सोशल इंजिनरिंग का प्रयोग करती है यह सोशल इंजिनरिंग क्या है थोड़ा सा इस पर हम लोगों को गंभीरता से विचार कर लेना चाहिए तो जब हम इस पर विचार करते हैं तो सोशल इंजिनरिंग बहुजन समाज पार् सोसल इंजिरिंग है सामाजी गड़ जोड क्या है तो बहुजन समाज पार्टी ने अपने कैडर प्रोग्राम के माध्यम से समाज में एक जागरुपता पैदा की वो जागरुपता यह थी कि जो भारती समाज है वो विभिन वर्गों में विभिन जातियों में बाट दिया गय माज़ा ही हुझ हजारों की संख्या में छाज़ए सांस जातिया है जो एक दूसरे से बिलकुल खान-पान और रहनसे हर मामले में बिलकुल अलग हैं सब एक दूसरे को स्रेष्ट मानती हैं अपने को स्रेष्ट मानती हैं और इस कारण से यह बहुजन समाज विभाजित है विभिन जातियों में भी बटा हुआ है यह जातियों में बटा होने के कारण इनको तमाम जो सामाजिक या राजनेतिक या आर्थिक जो राज दोरा तो इस कारण से बहुजन समाज पार्टी ने इस जो एक अभाव या विभेद पूर्ण जो एक नीती है या जो समाज का यह जो वेवस्था है उसमें परिवर्तन के लिए आमूल परिवर्तन के लिए एक revolution एक आंदोलन चलाया जो जिसे बहुजन मूवमेंट के नाम से जाना जाता है यह बहुजन मूवमेंट समाज में बिखिरे हुए लोगों को एकत्र करना है एक वर्ग में एक बहुजन समाज वर्ग बनाने का मूवमेंट है बहुजन वर्ग जो है यही अपने अधिकारों के लिए अपने जो जो उसे चाहिए जो जरूरी होती है एक जीवनेस्तर के लिए अपने जीवनेस्तर को सुधारने के लिए तो वही जो चाहिए वो उसे प्राप्त करने के लिए यह मूमेंट है यह एक आंदोलन है तो यह आंदोलन जो बहुजन मूमेंट के नाम से जाना जाता है ये एक सोशल सामाजिक गठ जोड का आंदोलन है जो विभिन जातियों में बटे हुए लोग हैं उनको एक सूत्र में बांधना एक सूत्र में लाना उनमें राजनितिक चेतना उनमें सामाजिक चेतना पैदा करना सिख्छा का प्रचार प्रशार जागरूपता पैद किया है लोगों में चेतना पैदा करी है लोगों में उनके अधिकारों के प्रति सजक्ता पैदा की है तो इस तरह से जो भी अंदोलन है ये समाज को एक जुट करने का बहुजन समाज पार्टी समाज को तोड़ने के बज़ाए समाज को बाटने के बज़ाए लोगों को एक सूत्र में जोडने का काम करती है ये उसकी सोसल इंजिरिंग है अर्थाद जो विभिन जातियां है जातियों के तमाम इस तरह के सम्मेलन करना और जातिगत आधार पे जो बटे हुए लोग है उनको एक जगए लाने के लिए कैडर समाओं के माध्यम से एक सूत्र में बांधने का काम करती है ये सोसल इंजिरिंग है इस सोसल इंजिरिंग के तहट बहुजान समाज पार्टी ने जहां शुरुआत की थी आज वो अपने बरतमान में उसके दस मिंबरा पार्लेमेंट है उन्नीस लो राज बिधान सभा के सद से हैं मेल सीज हैं और जगे जगे तमाम ऐसे ओदों पर लोग पहुच गए हैं और यही नहीं 2007 में बहुजान समाज पार्टी ने पूर्ण बहुमत की सरकार भी उत्तर प्रदेश में बनाई थी इसी सोसल इंजिरिंग के तहट अर्था जार्टियों को एक जुट होने के ल इसका नाम बहुजान मूवमेंट है इसके साथ ही बहुजान समाज पार्टी को यह हिसास हुआ कि लोगतांत्रिक मर्यादाओं के अनुसार भारती संभिधान के अनुसार एक कोई भी राष्टी कृत पार्टी अपना ये एक जाती के आधार पे कुछ जातियों के आधार प पनती है तो वह सर्वथा घलत होगा इसलिए विभिन्ण समाज के लोगibt हैं चाहे वो सर्वण कि हैं चाहे वो बहुजन समाज के लोग IGHT सब को साथ लेकर चलने के बात है सब को साथ चलने के लिए जो उन्होंपन्ड चलाया वो सरवजन की बात कही लोगों ने किस तरह से इस मुमेंट को रोकने के लिए जो तमाम पार्टियां हैं जो ब्रामनवादी दल हैं वो इसको बदनाम करने के लिए कि बहुजन समाज पार्टी अपने नीतियों से भटक जाती है और बात करती है अपने महानायकों की बाबा साब की या बहुजन मुमेंट की और बामनवादी दलों से समझोता करती है उनके साथ सरकार बनाती है तो साथियों यसी बात को समझना बहुत जरूरी है एक होता है सोसल गठवंधन और एक होता है पॉलिटिकल गठवंधन सोसल गठवंधन सोसल को एलिंस और पॉलिटिकल को एलाइंस तो यह पॉलिटिकल एलाइंस बहुजन समाज पार्टी केवल सरकार में आने के लिए अर्थात अपने मुमेंट की मजबूती के लिए ये औसरों का लाब बहुजन समाज पार्टी के संस्था पर्क मानुवर कासिरान साब ये कहा करते थे कि हम औसरों को भुनाएंगे हम जो भी हमें औसर मिलेगा उसका लाब उठाएंगे कि हमारा समाज बंचित समाज रहा है, हमारे समाज को आउसर नहीं दिया गया बहुजन समाज को, तो वो सासक वर्ग बनने के लिए, सत्ता में आने के लिए जो आउसर मिलेगा, वो उसको करेगा, लेकिन अपने जो नीतियां है जो बहुजन समाज पार्टी की नीतियां है जो बहुजन मुमेंट की नीतियां है उनसे कभी समझोता नहीं करेगी और उदाहरण भी हमारे सामने रहे हैं बहुजन समाज पार्टी ने अपने नीतियों के साथ भलस पॉलिटिकल गटवंधन किय है लेकिन अपनी जो उसकी नीतियां है बहुजन समाज पार्टी की उसके साथ उन्हों ने समझोता नहीं किया है अपने अपने वसूलों के आधार पे बहुजन समाज पार्टी ने सत्ता चलाई है तो जातियों यहीं पर समझना बहुत जरूरी है लोगों को और जो लोग इस जुड़े रहना नहीं देना चाहते जो गड़बंदन नहीं होने देना चाहते सामाजी गड़बंदन वो तो बुराई करेंगे करेंगे क्योंकि उनका नुक्सान वो क्योवल 15 परस्थ है वो इसी तरह बांटने के आधार पे ही सत्ता म में बने हुए हैं उनका उद्देश केवल सत्ता में बने रहना है समाज का सुधार समाज का परिवर्तन समाज में ये जातियांortex के साथ होता है यही जो है सोशल इंजरिंग है इसी बहुजन समाज के समझोते के साथ साथ उन्होंने सरो समाज को लेके ये एक और अच्छी बिचारधारा है सरोजन हिताय सरोजन सुखाय की बिचारधारा यही कहती है लोग तंत्र की भावना यही कहती है संबिधान में इसी बात को की जब भी बात करनी है तो सब के सुखाए सारोजन सुखाए की केवल हम अगर बहुजन के या कुछ जातियों के हित की बात करें तो हम भी उसी तरह से जो हम मनुवादी सोच या ब्रामणवादी सोच की हमा रोचना करते हम भी उसी तरह का ब्योवार करेंगे हमारा भी आचरन वही होगा हमें भी लोग उसी दर से देखेंगे इसलिए बहुजण समाज पार्टी बहुजण मूवमेंट को तो चला ही रही है बहुजण मूवमेंट के आधार पे तमाँ बटी हुई जाक्ड़ों को तो एक अत्र परी रही है लेकिन एक नेसलाइज पार्टी होने के नाते रास्टी इस्तर की पार्टी होने के नाते और लोग तंतर की मरियादाओं का पालन करते हुए संभिधान की मूलियों का संभिधान के मूलियों का पालन करते हुए उस सरवजन की बात करती है और सरवजन सर्व समाज के लोगों क जोडने की बात कर रही है, यह जो है उसकी social engineering है, इसलिए गट बंधन, political गट बंधन, बहुजन समाज पार्टी का सुरूरू में कुछ नहीं होता, चुनाओ के समय किसी के साथ बहुजन समाज पार्टी गट बंधन नहीं करती है, जो गट बंधन करती है, political, वो अपनी सरतों क के अधार पर करती है केवल चुनाओं के लिए लेकिन इस वर्स अब जो बहुजन समाज पार्टी ने निश्चित किया है कि वो अपने बलबूते पे 2022 का बिधानसभा चुनाओं उत्तर प्रदेश में लड़ेगी तो यह एक सोशल इंजिरिंग के तहत इसी भावना जो 2006 साथ में जो चुनाओं हुआ था उसमें जिस तरह से बहुजन समाज पार्टी ने सामाजिक गठ जोड समाज की विभिन जातियों को एक सूत में बांद कर एक एक जगे एकत्र होकर और एक सामाजिक गठबंदन बनाने का जो प्रयास किया था उसमें उसे सबलता मिली थी और बहुजन समाज पार्टी की नेता बहुजन समाज के लोग है जो बहुजन समाज के लोग भी अगर इस तरह की आलोचना करते हैं वह बिल्कुल गलत है यह सोशल इंगिरिक का मतलब समझें सासक वर्ग बनने के लिए कुछ लोगों में बेटर ब्रेंड और बेटर गड्स होने चाहिए यह गड्स की बात है हम एक समिधानिक मूल्यों की इस्थापना के लिए लोग तंत्र की इस्थापना के लिए हम लोग प्रतिबद्ध हैं तो हम किसी के प्रति जिस तरह से लोगों ने वर्ग भेद या जाती भेद या और तमाम तरह के भेद पैदा कि हम उससे दूर रहकर एक समाज में सवहार्द पूर्ण वातावरन बना कर एक समाजिक गठवन्दन के तहत जो चुनाओ लड़ना या सत्ता में आना या पावर की लड़ाई लड़ना ये बहुजन समाज पाटी का मुमेंट है ये है सोशल इंजिनरिंग इसे समझना बहुत ज जिस तरह से कमेंट्स करते हैं बहुजन समाज पाटी पर और बहुजन समाज पाटी के नेता पर ये सरुथा बिल्कुल गलत है इसे लोगों को समझना चाहिए और बहुजन समाज को मजबूत करने के लिए बहुजन समाज पाटी को मजबूत करने के लिए हर तरह से तन्मन धन्च से सबको प्रियास करना चाहिए धन्यवाद सबको नमस्कार जै भीम नमो बुद्धाय सशिरिकाल आदाब